नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ mamta tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखिए और आप सभी को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ इन एडवांस। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे नया साल में हमें कौन से पाँच कार्य अवश्य करने चाहिए जो कि बिल्कुल ज़रूरी है, बिल्कुल आपको भूलनी नहीं है। ये पाँच कार्य आप ज़रूर उस दिन कीजिएगा। अगर आप करते थे तब तो बहुत अच्छी बात है, आ, हर साल। अगर मान लीजिए नहीं करते थे तो इस साल तो ज़रूर इस प्रकार से कीजिएगा। जो पांच कार्य मैं आपके साथ शेयर करूंगी और कौन से तीन कार्य उस दिन हमें नहीं करने हैं, भूल कर भी ज़रूरत ना पड़े तो बिल्कुल मत कीजिए। तो इसी के ऊपर आज का हमारा वीडियो है। इससे पहले दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि वो कौन से कार्य हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सुबह जब आप सो कर उठिएगा नए साल में, ऐसे तो जो हमारा नया साल देखा जाए कैसा आ रहा है 2022, ऐसे तो दो साल से जो हमारा साल बीत रहा है वो किसी के लिए भी सही नहीं था, उतना अच्छा तो नहीं बोलेंगे क्योंकि आप लोग को मालूम ही है कि दो साल से देश में क्या हो रहा है। लेकिन इस साल हम जो है बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि 2022 सबके लिए सही हो, अच्छा रहे ये साल, सबकी ज़िंदगी में खुशियाँ लेकर आए और जो जहाँ है वो मतलब सही सलामत रहे, स्वस्थ रहे, यही भगवान से हम कामना करते हैं। तो सबके जीवन में नया साल मंगलमय हो। तो चलिए जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा नियम है, जो कि मैं बता भी चुकी हूँ फिर भी बता दे रही हूँ, कि आपको सुबह उठ कर ना उल्टे सीधे लोगों का मुंह नहीं देखना है, ठीक है। नया साल की शुरुआत हमें सोकर उठकर ऐसे तैसे इधर उधर घूमने लगे, बाहर निकल गए, कोई ना कोई सामने पड़ गया, तो इसलिए थोड़ा बाहर जल्दी से ना निकलें और निकलते भी हैं तो मतलब अपना कार्य करके और अंदर फिर आ जाइए, किसी का मुंह जल्दी से मत दिखिए। अगर बेड से सो के उठते हैं आपको याद आ जाए तो अपने मुंह को ना पोंछ कर और अपने हाथों को आपको देख लेनी चाहिए।
शान्तं शाश्वतं शीलवानं शान्तिप्रदं समुपवीत दिव्यमांसं वेदान्तपदं विमलं रामाख्यं त्रिगुरुवं मायामन्दिरं हरिहरं करुणाकरं रघुवरं पारशुरामर्यं नान्यांसु हृदय स्मृति जाम के बचन सुहाए सुनि हनुमंत हृदय अति भाए।
उसके बाद या मिरर के सामने खुद को देख लीजिए या घर परिवार में बच्चों को देख लीजिए, लेकिन जल्दी से उल्टे सीधे लोगों का मुंह नए साल में मत देखिएगा, जो कि पूरा साल हमारा ख़राब हो जाए। झगड़ालू लोगों का मुंह तो बिल्कुल मत देखिए, ठीक है।
तब लागी पर क्यों तुम भाई करि दुख कंद मूल फल खाई।
तो ये हो गया हमारा पहला नियम। दूसरा नियम क्या है कि उसके बाद हमें उठकर सबसे पहले अपने सूर्यदेव को जल देनी है, जो कि सभी महिलाएं करती हैं, पुरुष भी करते हैं।
तब लागी राम।
तो आपको अगर जब भी टाइम मिले, क्योंकि ठंडी का दिन है तो इतना सुबह तो सब लोग नहीं कर पाते हैं, आपको जब भी समय मिलता है थोड़ा जल्दी ही कर लीजिएगा। तो सूर्यदेव को आप जल चढ़ाएं।
जल देने के बाद आपको क्या करनी है, अपने अपने घर में पहले पूजा कीजिए, भगवान लोग का आरती कीजिए, दिया जलाइए, जो धूप अगरबत्ती जो ही जलाते हैं वो भगवान लोग को जलाइए, तिलक लगाइए।
गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महदेवा, माता जाकी पार्वती पिता महदेवा।
उसके बाद आप अपने घर में ना एक दिन पहले ही मिठाई वगैरह थोड़ा सा ख़रीद कर आपको लेकर आ जानी चाहिए। भगवान को नया साल में मुंह उनका मीठा कराइए।
लड्डुओं का भोग लगे संत करे सेवा, हार चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा।
अगर मिठाई लेकर नहीं आते हैं तो उसके लिए भी मैं बता देती हूँ। और शाम को अगर जा सकते हैं बाहर तो आप मंदिर भी आपको उस दिन जानी चाहिए।
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महदेवा।
नया साल में ज़रूर मंदिर जाइए, नए नए कपड़े पहनकर मंदिर आपको ज़रूर जानी चाहिए। और नहीं तो अपने घर में भगवान को पूजा कीजिए, सूर्यदेव का कीजिए, तुलसी माता का कीजिए और अपने मंदिर में पूजा आपको उस दिन अवश्य करनी चाहिए, ठीक है।
और घंटी एक बार बजा लेते हैं और उसके बाद से हम पूजा की शुरुआत करेंगे। तो अपना पूजा।
तीसरा नियम क्या है कि अगर मिठाई लाए हैं तो भी, नहीं लाए हैं तो भी अपने घर में कोई भी पकवान बनाकर भगवान का मुंह मीठा कराइए। अगर नमकीन भी कुछ बनाते हैं तो उसमें लहसुन प्याज आपको नहीं डालनी चाहिए। भगवान का मुंह पक्का मीठा करा कर ही उस दिन आपको अपने मुंह में कुछ भी डालनी चाहिए, मतलब कुछ भी खानी चाहिए। तो इसलिए भगवान का मुंह आप ज़रूर उस दिन मीठा कराइए, अपने मंदिर में भोग लगाइए और अच्छे से सभी परिवार मिलकर उस दिन पूजा अवश्य कीजिए। अगर बच्चे, अभी तो ठंडी का मौसम है, मान लीजिए जो बुजुर्ग हैं, जो बच्चे हैं, नहीं नहा पा रहे हैं, तो उनके ऊपर ना थोड़ा सा गंगा जल का छिड़काव कर दीजिए। घरों में भी आप कर सकते हैं, घर को शुद्ध कर दीजिए पूरी तरीके से। अगर रखे हैं गंगा जल तो हर रूम में थोड़ा सा छिड़क दीजिए, छिड़काव कर दीजिए। और उसके बाद से ना अपने बच्चे और बड़ों के ऊपर, जो बूढ़े मतलब बुजुर्ग लोग हैं, उनके ऊपर अगर नहीं नहा पाते हैं, क्योंकि कई आदमी के तबीयत बहुत ख़राब रहते हैं तो नहीं नहाते हैं, तो उनके ऊपर गंगा जल का छिड़काव कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा तीसरा नियम। चौथा नियम क्या है कि फ़ोन से हो या जिस प्रकार से अगर आपके घर में बड़े लोग हैं तो सभी का आपको पैर छूकर प्रणाम करनी चाहिए, या फ़ोन से भी लगाकर जो ही बड़े हैं आपसे बड़े, उन सभी लोगों का आशीर्वाद लीजिए। जिसका भी फ़ोन आ रहा है मीठा व्यवहार कीजिए, अच्छे से बात कीजिए। किसी को ना उस दिन कड़वा बोलना है, ना किसी को मतलब कुछ ऐसा ना कि कुछ ऐसा बोल दिए कि पूरे जीवन मतलब साल के लिए उस आदमी को यादगार जैसा हो जाए, उस प्रकार से बातें नहीं करनी है। खुश मतलब खुशनुमा माहौल रखनी है आपको, तो इस प्रकार से बड़ों को प्रणाम कीजिएगा। तो ये हो गया हमारा चौथा नियम। पांचवा नियम क्या है कि हर सुहागिन महिलाओं के लिए या सभी के लिए लड़कियां जो ही हैं उस दिन अपना श्रृंगार जरूर कीजिए। जो ही हमारा सोलह श्रृंगार अगर हो सकता है तो सोलह कीजिए, या जो ही नॉर्मल श्रृंगार हम करते हैं। कई लोग हैं ना कि जैसे बाल में कंघी नहीं करते हैं, चलो कुछ भी हो गया, इस प्रकार से मत रहिए। अपना अच्छा थोड़ा सा पहना हुआ ही ड्रेस वगैरह पहनिए, लेकिन थोड़ा नया टाइप से पहन लीजिए। और उसके बाद से ना सारे श्रृंगार करने के बाद आपको एक श्रृंगार बिल्कुल नहीं भूलनी चाहिए, वो क्या है, महावर।
महावर आपको पक्का लगानी है अपने पैर में। ऐसा माना जाता है ना कि जो कार्य हम नए साल में करते हैं वो पूरे साल हमें मतलब भगवान की कृपा दृष्टि अगर हम पर बनी रहे तो हम अच्छे अच्छे कार्य करते हैं और पूरे साल अच्छे से मतलब हर चीज़ कर पाते हैं। ऐसे तो भगवान की मर्ज़ी है, लेकिन हर सुहागिन महिलाओं को महावर उस दिन ज़रूर लगानी चाहिए, बिल्कुल नहीं भूलनी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पांचवा नियम। तो ये पांच कार्य आपको करने हैं जो कि मैं बता दी। अब कौन से उस दिन नया साल में कार्य नहीं करने हैं, चलिए आगे वो भी जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो कार्य है वो क्या है कि आपको ना नए साल में किसी से झगड़ा नहीं करनी चाहिए। वो घर परिवार का लोग हो या बच्चे हो, न डांटना न मारना, मतलब घर के माहौल को ख़राब मत कीजिए। घर का माहौल ख़राब करना भी आपके ही हाथ में है और माहौल को अच्छा रखना भी आपके ही हाथ में है। तो कुछ देख भी रहे हैं उल्टा सीधा तो थोड़ा सा बर्दाश्त कीजिए, क्योंकि नए साल में झगड़े से हमें शुरुआत नहीं करनी है, किसी से कड़वा नहीं बोलनी है, किसी के ऊपर चिल्लाना नहीं है, बिल्कुल झगड़ा से उस दिन बच के रहिए। अगर कोई हमें गुस्सा दिलाता भी है तो हमें गुस्सा नहीं करनी है, बिल्कुल अपने आप पर कंट्रोल रखनी है, ठीक है। नया साल में आप बिल्कुल गुस्सा, लड़ाई, झगड़ा मत कीजिएगा। दूसरा नियम क्या है कि कर्ज आपको नहीं लेनी है। नया साल में अगर मान लीजिए ऐसा कुछ इमरजेंसी हो जाए तभी आप किसी से कुछ लीजिए और दीजिए। जो ही भगवान का दिया हुआ अगर आपके पास है, नमक रोटी ही है या जो ही भगवान ने आपको दिया है उसी में उस दिन चलाइए, लेकिन कभी किसी से कुछ उस दिन मांगिए मत, क्योंकि पूरा साल भगवान न करे अगर मांगने पे ही चला जाए। इसलिए हमें ऐसे मतलब कार्य नहीं करने चाहिए जिस जो रिस्की कार्य है तो आपको रिस्क नहीं लेनी चाहिए। किसी से कर्ज वगैरह नए साल में न मांगे और ना देने की भी कोशिश ना करें तो पूरा साल हम बांटते ही रह जाएंगे। तो देख लीजिएगा आप अपना। तीसरा नियम क्या है जो हमें नहीं करनी है कि आपको नए साल में ज़रूरत अगर ना पड़े, पहले से ही कर लीजिए, तो आपको मेडिसिन, दवाई वगैरह की ख़रीदारी उस दिन करने से बचनी चाहिए। ऐसे तो देखिए बीमारी और दुख जो है कह कर नहीं आता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, लेकिन अगर बच सकता है तो नए साल में दवाई खरीद कर शुरुआत मत कीजिए। तो थोड़ा सा आपको बचनी चाहिए। मेडिसिन वगैरह एकदम ज़रूरत पड़ जाए तो ख़रीद सकते हैं, लेकिन ना ज़रूरत पड़े तो उस दिन आपको बचानी चाहिए। नए साल में अच्छे अच्छे कार्य कीजिए, उसको यादगार बनाइए, ना कि ऐसा ना हो कि ये साल आया तो हमारा इस प्रकार से चला गया। ऐसे तो दो साल से पूरा जो विश्व है वही परेशान है, तो ये साल कम से कम भगवान से अनुरोध कीजिए, प्रार्थना कीजिए कि हे भगवान 2022 जो है सबके लिए खुशियाँ लेकर आए, जो जहाँ रहे सुखी संपन्न रहे और स्वस्थ रहे। सबसे बड़ा चीज़ वही है, जिस भी बीमारी से हम घिरे पड़े हैं उससे छुटकारा मिले हमें। ये सब हमारे कुछ अच्छे नियम थे जो कुछ करने हैं और जो कुछ नहीं करने हैं, वो सभी बातें मैं आपके साथ शेयर कर दी। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए और happy new year अच्छे से सेलिब्रेट कीजिए खुशियों के साथ।